Oppo Find X6 में Snapdragon 8 plus generation 1 SoC processor हो सकते हैं। डिजिटल चैट स्टेशंस के चाइनीज़ माइक्रो ब्लॉगिंग साइट के ज़रिए से वी, वीवो का पर फाइंड X6 Pro में कैमरे के डिटेल पोस्ट की है। इसके कैमरे सेटअप में ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के लिए सपोर्ट के साथ Sony I M X nine eight nine sensor और Sony I M X eight nine zero और Sony I M X eight nine zero sensor दिए जा सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। अब फाइंड X6 Pro में जो मौजूद है प्रोटोटाइप की मोटाई लगभग 9.3 mm की है, मोटाई लगभग 14 mm की हो सकती है। पिछले लीक्स के हिसाब से कुछ पता चलता है कि इसमें मारी सिलिकॉन एक्स चिप का इस्तेमाल करेगी, लेकिन कंपनी में ये भी बताया था कि इसमें फाइंड एक्स में स्मार्टफोन शुरुआती हैंडसेट में क्वालकॉम इस नेक्स्ट जनरेशन वाले डाले जाएंगे, तो सबसे लेटेस्ट वाला 8 जनरेशन 2 सामने है। अब ये बात अगर हम करें तो अगर हम थोड़ा सा चलते हैं फाइंड X5 की तरफ, जो इसका प्रो वर्जन है, उसमें 6.70 का इंच का 10 bit Q H D plus display दिया गया था, साथ ही में AMOLED display 120 hertz refresh rate के साथ था। कैमरे का सेटअप भी है 50 मेगापिक्सल का, लेकिन उससे 5 से ज़्यादा X6 Pro में आपको देखने को मिल सकता है अपग्रेडेशन के मामले में, जैसे मैंने I am x Sony का नाम लिया है। इसमें सारी चीज़ें हैं, OIS मतलब ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशंस। कहने का तात्पर्य ये है कि ये जो फ़ोन आ रहा है, अ, फाइंड X6 Pro, ये एक स्ट्रॉन्ग और ऐसा कहा जा रहा है कि लेटेस्ट जनरेशन 1 वाला स्नैपड्रैगन आपको देखने को मिल सकता है। प्राइस को लेकर कुछ नहीं है, बस जो लेटेस्ट अपडेट है मैं आपको आपके सामने रख दिया है और बाकी की चीज़ें आप कह सकते हैं कि ये फाइंड X5 का हो सकता है रीब्रांड वर्जन है, कह सकते हैं, मान नहीं सकते हैं। फिलहाल के लिए दोस्तों ये थी अपडेट। अगर आपको पसंद आएगी वीडियो तो वीडियो को पसंद करना और लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करना। अभी के लिए मिलता हूँ दूसरे, दूसरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।